Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 13 नवंबर 2024 और 13 नवंबर 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी करंट अफेयर्स में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग करंट अफेयर्स में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, कतर में आईबीएसएफ विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 150 अप प्रारूप का खिताब किसने जीता है? Who has won the IBSF World Billiards Championship 150 up format title in Qatar? First option है पंकज आडवाणी, सेकेंड ऑप्शन है गीत सेठी, थर्ड ऑप्शन है विल्सन जॉन्स, फोर्थ ऑप्शन है सौरभ कोठारी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, कतर में आईबीएसएफ विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 150 प्रारूप का खिताब किसने जीता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A, Pankaj Advani ने। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत के पंकज आडवाणी ने आईबीएसएफ विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 150 प्रारूप का खिताब जीत लिया है। उन्होंने कतर के दोहा में टूर्नामेंट के फाइनल मुकाबले में इंग्लैंड के रॉबर्ट हॉल को हराया। इससे पहले पंकज ने सेमीफाइनल में हमवतन सौरभ कोठारी को 4-2 से हराया था। सौरभ को कांस्य पदक से संतोष करना पड़ा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, एफ आई एच पुरुष player of the year award 2024 किसने जीता है? Who has won the F I H male player of the year award 2024? First option है सुफियान खान ने, सेकेंड ऑप्शन है पी आर श्रीजेश ने, थर्ड ऑप्शन है हरमनप्रीत सिंह ने, फोर्थ ऑप्शन है स्टीव रॉजर्स ने।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, एफआईएच पुरुष player of the year award 2024 किसने जीता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Harmanpreet Singh ने। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान हरमनप्रीत सिंह और पूर्व गोलकीपर पी आर श्रीजेश ने वर्ष 2024 के लिए FIH player of the year और गोलकीपर ऑफ द ईयर का खिताब जीता है। हरमनप्रीत और श्रीजेश दोनों को ओमान में उनचासवीं एफआईएच वैधानिक कांग्रेस के दौरान मान्यता मिली। दो बार के ओलंपिक कांस्य पदक विजेता हरमनप्रीत को अपने वर्ग में तिरसठ प्रतिशत से अधिक वोट मिले। इसी तरह श्रीजेश भी मतदाताओं के बीच काफी लोकप्रिय रहे और उन्हें अपने वर्ग में बासठ प्रतिशत से अधिक वोट मिले। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, देश में अप्रेंटिसशिप को बढ़ावा देने के उद्देश्य से कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय ने मौजूदा नियमों में सुधार पर विचार करने तथा उद्योग द्वारा ऑन द जॉब प्रशिक्षण को बढ़ावा देने के उपाय सुझाने के लिए केंद्रीय अप्रेंटिसशिप परिषद का पुनर्गठन किया है। इस परिषद की अध्यक्षता कौन करेगा? With an eye on boosting apprenticeship in the country, the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship has reconstituted the Central Apprenticeship Council to mull over reforms in the existing rules and suggest measures to increase the uptake of on-the-job training by the industry. Who will chair this council? First option है अमित शाह, सेकेंड ऑप्शन है जयंत चौधरी, थर्ड ऑप्शन है जितेंद्र सिंह, फोर्थ ऑप्शन है ओम बिरला। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Jayant Chaudhary. ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। देश में प्रशिक्षुता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय ने मौजूदा नियमों में सुधार पर विचार करने तथा उद्योग द्वारा नौकरी पर प्रशिक्षण को बढ़ावा देने के लिए उपाय सुझाने के लिए केंद्रीय प्रशिक्षुता परिषद का पुनर्गठन किया है। पुनर्गठित सीएसी का कार्यकाल तीन वर्ष का होगा और इसमें चौवन सदस्य होंगे, जिनमें विभिन्न उद्योग संघों, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों, राज्य सरकारों और स्वतंत्र विशेषज्ञों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। मार्च 2019 में गठित पूर्ववर्ती परिषद में 46 सदस्य थे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, कौन सा देश 16 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए सोशल मीडिया पर प्रतिबंध लगाने के लिए कानून बनाएगा? Which country will legislate for a ban on social media for children under 16? First option है फ्रांस, सेकेंड ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, थर्ड ऑप्शन है जापान, फोर्थ ऑप्शन है साउथ कोरिया। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, कौन सा देश 16 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए सोशल मीडिया पर प्रतिबंध लगाने के लिए कानून बनाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया देश। ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। ऑस्ट्रेलियाई सरकार 16 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए सोशल मीडिया पर प्रतिबंध लगाने हेतु कानून बनाएगी। ऑस्ट्रेलिया बच्चों को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों तक पहुंचने से रोकने में सहायता के लिए एक आयु सत्यापन प्रणाली का परीक्षण कर रहा है, जो कि कई उपायों का हिस्सा है, जिसमें किसी भी देश द्वारा आज तक लगाए गए सबसे कठोर नियंत्रण शामिल हैं। कई देशों ने पहले ही कानून के माध्यम से बच्चों द्वारा सोशल मीडिया के उपयोग पर अंकुश लगाने की शपथ ली है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया की नीति सबसे कठोर है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस बैंक ने वित्तीय संस्थानों और फिनटेक के लिए वैश्विक सहयोगी नवाचार मंच एपिक्स के साथ साझेदारी में इनोवेशन हब लॉन्च किया है? Which bank has launch the innovation hub in partnership with APIX, a global collaborative innovation platform for financial institution and fintechs? First option है एक्सिस बैंक, सेकंड ऑप्शन है केनरा बैंक, थर्ड ऑप्शन है HDFC bank, fourth option है स्टेट बैंक ऑफ India. जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस बैंक ने वित्तीय संस्थानों और फिनटेक के लिए वैश्विक सहयोगी नवाचार मंच एपिक्स के साथ साझेदारी में इनोवेशन हब लॉन्च किया है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, State Bank of India ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय स्टेट बैंक ने वित्तीय संस्थानों और फिनटेक के लिए वैश्विक सहयोगी नवाचार मंच APIX के साथ साझेदारी में SBI इनोवेशन हब लॉन्च किया है। SBI इनोवेशन हब दुनिया भर के फिनटेक स्टार्टअप्स और इनोवेटर्स को SBI के विविध ग्राहक आधार की डिजिटल जरूरतों को पूरा करने के लिए अगली पीढ़ी के वित्तीय समाधान डिजाइन करने के लिए एक समर्पित स्थान प्रदान करता है। इस पहल का उद्देश्य वित्तीय नवाचार और डिजिटल परिवर्तन को बढ़ावा देना तथा वित्तीय समावेशन को बढ़ाना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस भुगतान कंपनी ने अंतर्राष्ट्रीय ग्राहकों को भारत में भुगतान करने में सक्षम बनाने के लिए स्विगी और नाइका जैसी भारतीय कंपनियों के साथ साझेदारी की है? Which payment company has partnered with Indian companies like Swiggy and Nykaa to enable international customers to make payments in India? First option है पेटीएम, सेकंड ऑप्शन है कैश फ्री, थर्ड ऑप्शन है फोन पे, फोर्थ ऑप्शन है गूगल पे। बताइएगा फ्रेंड्स, किस भुगतान कंपनी ने अंतर्राष्ट्रीय ग्राहकों को भारत में भुगतान करने में सक्षम बनाने के लिए स्विगी और नाइका जैसी भारतीय कंपनियों के साथ साझेदारी की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, cash free. ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। कैश फ्री पेमेंट्स ने अंतर्राष्ट्रीय ग्राहकों को भारत में भुगतान करने में सक्षम बनाने के लिए स्विगी और नाइका जैसी भारतीय कंपनियों के साथ साझेदारी की है। यह पायलट कार्यक्रम रुपए कार्ड और यूपीआई के उपयोगकर्ताओं के लिए है, जिन्हें आमतौर पर वैश्विक लेन देन के लिए मान्यता प्राप्त नहीं है। कैश फ्री का सीमा पार भुगतान लाइसेंस उन्हें आयात और निर्यात व्यवसायों के साथ-साथ व्यक्तिगत उपयोगकर्ताओं के लिए भी निर्बाध लेन देन की सुविधा प्रदान करता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? World Science Day for Peace and Development is celebrated annually on which day? First option है 9 नवंबर को, सेकंड ऑप्शन है 10 नवंबर को, थर्ड ऑप्शन है 11 नवंबर को, फोर्थ ऑप्शन है 12 नवंबर को।
बताइएगा दोस्तों, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, टेन नवंबर को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष 10 नवंबर को मनाया जाता है, जो समाज में विज्ञान की महत्वपूर्ण भूमिका तथा वैश्विक शांति और सतत विकास में इसके योगदान की याद दिलाता है। यूनेस्को द्वारा 2001 से आयोजित यह दिवस विज्ञान को समाज से जोड़ने के महत्व पर जोर देता है तथा यह सुनिश्चित करता है कि वैज्ञानिक ज्ञान व्यापक रूप से साझा किया जाए, जिससे यह सभी के लिए प्रासंगिक और सुलभ हो सके। इस साल की थीम है फ्रेंड्स, युवा अग्रणी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जेन वाइज ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए अपने ऐप पर यूपीआई भुगतान शुरू किया है। यह उद्योग जगत का बुजुर्गों के लिए यूपीआई की पहली शुरुआत है, जो सरल यूजर इंटरफेस, बेहतर सुरक्षा और साइबर धोखाधड़ी जागरूकता प्रदान करता है। जेन वाइज यूपीआई को किस बैंक के सहयोग से विकसित किया गया है, जो लेन देन की सुविधा के लिए प्रायोजक बैंक के रूप में कार्य कर रहा है? Zenwise has launched the UPI payments on its app for senior citizens. This is the industry's first ever introduction of UPI for elders, offering a simple user interface, enhanced security and cyber fraud awareness. Zenwise UPI has been developed in collaboration with which bank, which is acting as the sponsor bank for facilitating transactions? First option है HDFC Bank, second option है ICICI Bank, third option है एक्सिस बैंक, फोर्थ ऑप्शन है स्टेट बैंक ऑफ India. जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Axis Bank. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। जेन वाइस ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए अपनी ऐप पर यूपीआई भुगतान शुरू किया है। यह उद्योग जगत की ओर से बुजुर्गों के लिए यूपीआई की पहली शुरुआत है, जो सरल यूजर इंटरफेस, बेहतर सुरक्षा और साइबर धोखाधड़ी के प्रति जागरूकता प्रदान करता है।
जेनवाइज यूपीआई को एक्सिस बैंक के सहयोग से विकसित किया गया है, जो लेन देन को सुविधाजनक बनाने के लिए प्रायोजक बैंक के रूप में कार्य कर रहा है। पिछले कुछ वर्षों में यूपीआई रोजमर्रा के लेन देन का अभिन्न अंग बन गया है, जिसके 400 मिलियन से अधिक विशिष्ट उपयोगकर्ता हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, उत्तराखंड स्थापना दिवस हर साल 9 नवंबर को मनाया जाता है और 2024 में यह राज्य के गठन की कौन सी वर्षगांठ है? Uttarakhand foundation day is celebrated every year on 9 November and in 2024 it is the anniversary of the formation of the state. First option है ट्वेंटी थर्ड, सेकेंड ऑप्शन है ट्वेंटी फोर्थ, थर्ड ऑप्शन है ट्वेंटी फर्स्ट, फोर्थ ऑप्शन है ट्वेंटी सेकेंड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, उत्तराखंड स्थापना दिवस हर साल 9 नवंबर को मनाया जाता है और 2024 में यह राज्य के गठन की कौन सी वर्षगांठ है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी फोर्थ। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। उत्तराखंड स्थापना दिवस प्रतिवर्ष 9 नवंबर को मनाया जाता है और 2024 में यह राज्य के गठन की 24वीं वर्षगांठ होगी। उत्तराखंड को आमतौर पर देवभूमि के रूप में जाना जाता है क्योंकि राज्य में कई हिंदू तीर्थ स्थल हैं। उत्तराखंड राज्य का गठन 9 नवंबर 2000 को क्षेत्र के लोगों के लंबे संघर्ष के बाद हुआ था, जो उत्तर प्रदेश से सांस्कृतिक, भौगोलिक और प्रशासनिक मतभेदों के कारण एक अलग राज्य की मांग कर रहे थे। मूल रूप से उत्तरांचल के नाम से जाने जाने वाला यह राज्य भारत का सत्ताईसवां राज्य बना, जिनका नाम 2007 में आधिकारिक तौर पर बदलकर उत्तराखंड कर दिया गया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, विश्व टीकाकरण दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? World immunization day is observed annually on which day? First option है 9 नवंबर को, सेकंड ऑप्शन है 10 नवंबर को, थर्ड ऑप्शन है 11 नवंबर को, फोर्थ ऑप्शन है 12 नवंबर को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, विश्व टीकाकरण दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 10 नवंबर को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। विश्व टीकाकरण दिवस प्रतिवर्ष 10 नवंबर को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य संक्रामक रोगों की रोकथाम और सार्वजनिक स्वास्थ्य की रक्षा में टीकों की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। टीकाकरण रोगों को नियंत्रित करने और उन्मूलन के लिए सबसे प्रभावी और लागत कुशल उपायों में से एक है, जिससे हर साल दुनिया भर में लाखों लोगों की जान बचती है। सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम भारत की सबसे व्यापक सार्वजनिक स्वास्थ्य पहलों में से एक है, जिसका लक्ष्य हर साल लाखों नवजात शिशुओं और गर्भवती महिलाओं को जीवन रक्षक टीके उपलब्ध कराना है। इसे शुरू में 1978 में विस्तारित टीकाकरण कार्यक्रम के रूप में शुरू किया गया था। इसे 1985 में यू आई पी के रूप में पुनः ब्रांडेड किया गया था, जब इसका कवरेज शहरी केंद्रों से आगे बढ़कर ग्रामीण क्षेत्रों तक बढ़ा दिया गया था। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी आप लोगों के लिए। अगर आपको क्लास अच्छी लगी और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में करना मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच दोस्तों।